नमस्कार, प्रणाम, जय श्री राम, आदाब दोस्तों, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बेहतरीन होंगे और आप लोगों की तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो जैसा कि यहाँ पे नोटिफिकेशन आ चुका है railway के द्वारा, indianrailway ने अपना एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तो नोटिफिकेशन क्या है उसके बारे में पूरी जानकारी मैं इस video में आप लोगों को देने वाला हूँ, तो video के अंत तक बने रहना है और समझना है। तो यहाँ पे टैगलाइन यहाँ पे मैंने दिया हुआ है कि अब होगा सपना जो है वो क्या साकार होने वाला है। तो इन railway RRB non technical popular categories में गिनती आने आता है ये एनटीपीसी का, ये 10+2 Undergraduate 12th level का ये वैकेंसी है, जिसका form टोटल पोस्ट यहाँ पे 3445 यहाँ पे पोस्ट टोटल है, 3445 पोस्ट यहाँ पे है। तो यहाँ से दो बातें समझ में आ रही कि सीट की संख्या जो है वहाँ पे बहुत ही कम है, मगर उम्मीद हमारे पास बहुत ज़्यादा है। और तो कैसे 3445 सीट में एक सीट अपने नाम करना है उसकी पूरी की पूरी जानकारी और पूरा का पूरा पैटर्न, साथ ही कितनी आयु सीमा है, कितना qualification है, कितना फ़ी है और छूट मिलेगा कि नहीं आयु में, और कैसे एग्जाम में पास करना, पूरी की पूरी बातें इस video में बताने वाला हूँ। तो video के अंत तक बने रहना है और समझना है, और अगर पसंद आए तो लाइक और अपने दोस्तों के साथ इस video को शेयर ज़रूर करना है। जैसा कि मैंने बताया कि पोस्ट के बारे में पूरी की पूरी जानकारी इस video में आप लोगों को देने वाला हूँ। पोस्ट में क्या है, नहीं है, कौन सा पोस्ट है, कितना पोस्ट टोटल है, कैसे form को भरना है, कैसे form में पास होना है, कैसे एग्जाम क्लियर करना है, पूरी की पूरी बात यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो form का जो पोस्ट अपडेट है यहाँ पे 21 सितंबर 2024 को, यानी कि कल ही आ गया था, वो भी एक बज के बीस मिनट में। और शॉर्ट इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे बता दूँ अपडेट का जो शॉर्ट इन्फॉर्मेशन है कि indianrailway द्वारा RRB non technical यहाँ पे पॉपुलर कैटेगरीज में गिनती आता है एनटीपीसी का। तो Undergraduate लेवल रिक्रूटमेंट 2024 का ये form आ चुका है, जिसमें कि आपको जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं, जो railway में अपना जॉब करना चाहते हैं, जो railway में अपना करियर बनाना चाहते हैं, वो इस form को 21 सितंबर से लेके 20 अक्टूबर तक इस form को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका भी सपना है railway में अपना करियर बनाना, तो करियर बनाने के लिए 21 सितंबर से दो हज़ार बीस अक्टूबर तक आप form को अप्लाई कर सकते हैं। और आगे की जानकारी यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे टोटल यहाँ पे ट्रेन क्लर्क है, यहाँ पे अकाउंटेंट अकाउंट्स क्लर्क है, यहाँ पे जूनियर क्लर्क है, यहाँ पे और तरह के यहाँ पे पोस्ट यहाँ पे है। तो यहाँ पे पोस्ट इन्फॉर्मेशन क्या है वो भी बताने वाला हूँ। सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, सिलेक्शन में क्या है, डिटेल age लिमिट, पे कैसे करना है एग्जाम fee, क्योंकि एग्जाम fee पे करने में ही ज़्यादा का ज़्यादा form रिजेक्ट होता है, क्योंकि एग्जाम fee जब पे एग्जाम fee जब आप लोग पे करते हैं तो उसमें पढ़ते नहीं है पूरा नोटिफिकेशन, और एग्जाम fee देने समय गलती हो जाती है, तो उसे भी समझना है। यहाँ पे आगे समझिए कि railway non technical popular categories में NTPC undergraduate 10+2 requirement ये है यहाँ पे। तो इसमें क्या है कि ये आपका शॉर्ट डिटेल नोटिफिकेशन आपको यहाँ बताने वाला हूँ। तो इंपॉर्टेंट डेट की यहाँ पे पहले बात कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट डेट जो है वो एप्लीकेशन start हो चुका है 21 सितंबर 2024 से, और यहाँ पे last date for apply online है 20 अक्टूबर 2024।
यहाँ पे लास्ट डेट पे एग्ज़ाम फ़ी, यानी कि एग्ज़ाम फ़ी जो है वो लास्ट डेट कब है पे करने का, कहिएगा बाईस अक्टूबर 2024, यानी कि दो दिन के बाद आप पे कर सकते हैं। बीस अक्टूबर के बाद दो दिन आपको समय मिलता है एग्ज़ाम फ़ी पे करने का। यहाँ पे करेक्शन डेट, यहाँ पे मॉडिफाइड डेट यहाँ पे देख लेते हैं। तो करेक्शन डेट यहाँ पे तेईस दस दो हज़ार चौबीस से एक ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक है। और एडमिट कार्ड जो है वो एग्ज़ाम से पहले आ ही जाएगा। और एग्ज़ाम डेट जो है वो आप मान के चल सकते हैं कि तीन से चार मंथ के बाद इसका एग्ज़ाम हो ही जाएगा। तो आपके पास नब्बे से सौ दिन का समय है, इसलिए अपनी तैयारी को बेहतरीन तरीके से करना है और एक सीट अपने नाम इसमें कर लेना है। तो अब यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी की बात कर लेते हैं, क्योंकि एप्लीकेशन फ़ी सबसे महत्वपूर्ण है। अगर आप फ़ी पे नहीं करते हो तो आपका form रिजेक्ट माना जाएगा, आप यहाँ से नहीं आगे बढ़ सकते। तो एप्लीकेशन फ़ी जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वालों के लिए पाँच सौ रुपये है, जिसमें से कि एग्ज़ाम जब आप दे दोगे तो उसके बाद आपको चार सौ रुपये रिफंड कर दिया जाएगा, यानी कि आपसे मात्र सौ रुपये यहाँ पे लिया जाएगा। और S T, S C, P H, P H यानी कि जो विकलांग होते हैं उनके लिए, जो बोल नहीं सकते उनके लिए भी यहाँ पे पोस्ट है, तो उनके लिए ढाई सौ रुपये का यहाँ पे पोस्ट है, ढाई सौ रुपये फ़ी है और ढाई सौ रुपये में उनका ढाई सौ रुपये एग्ज़ाम के बाद वापस कर दिया जाएगा। और और कैटेगरी फीमेल के लिए भी यहाँ पे ढाई सौ रुपये फ़ी रखा गया, लेकिन ये भी एग्ज़ाम के बाद रिफंड कर दिया जाएगा। तो इसलिए जब भी एग्ज़ाम फ़ी पे करिएगा, कोशिश करना है कि अपने डेबिट कार्ड से या अपने नेट बैंकिंग से या अपने क्रेडिट कार्ड से ही पे करना है, क्योंकि रिफंड उसी पे जाएगा जिससे अब उसका पे होगा। तो इसलिए ध्यान रखना है कि पे करते समय दुकानदार का नहीं दीजिएगा, क्योंकि दुकानदार के पास पैसा आएगा तो शायद वो रिफंड ना करे, ऐसा कई बार देखा गया है। अब आफ्टर जो है एग्ज़ाम के बाद क्या होगा वो देखिए यहाँ पे U R O B C W S को फ़ी रिफंड किया जाएगा चार सौ रुपये, S C S T P H female को रिफंड किया जाएगा ढाई सौ रुपये, यानी कि S C S T P H female के लिए जीरो रुपये फ़ी है और जनरल के लिए सौ रुपये। एग्ज़ाम के बाद का अगर मैं समझाऊँ तो पे कैसे करना है तो डेबिट कार्ड के थ्रू पे कर दीजिए या क्रेडिट कार्ड के थ्रू या आप नेट बैंकिंग के थ्रू भी यहाँ पे पे कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आगे समझिए, क्योंकि जब तक समझेंगे नहीं तब तक form नहीं भर पाएंगे, form नहीं भरेंगे तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो railway N T P C ten plus two requirement के लिए क्या क्या है यहाँ पे समझ लेते हैं एक बार में, ठीक है। age लिमिट की बात की जाए तो age लिमिट यहाँ पे आपको सामने स्क्रीन पे है कि एक एक दो हज़ार पच्चीस के अकॉर्डिंग आपका कितना होना चाहिए, एक एक दो हज़ार पच्चीस के अकॉर्डिंग आपका अठारह साल हो जाना चाहिए, यानी कि अभी भी आपके पास तीन महीने का समय है। अब यहाँ पे होता है क्या है कि बहुत से बच्चे का अभी दो महीना तीन महीना बाकी है अठारह साल होने में, तो वो सोच रहे हैं कि वो form को भरेंगे या नहीं भरेंगे। तो मैं बता दूं कि वो भी form को अप्लाई कर दिएगा, क्योंकि आपका एक एक दो हज़ार पच्चीस के अकॉर्डिंग अगर आपका अठारह साल हो रहा है तो आप इस form को ज़रूर अप्लाई करिएगा, क्योंकि ये बेहतरीन मौका है। इसके बाद पता नहीं कब railway का form आए, कब N T P C ten plus two level का form आए, इसलिए कोई गारंटी नहीं है कि कब form आएगा, इसलिए मौका है, पाँच सौ रुपये फ़ी है, इस form को ज़रूर भरिएगा।
मैक्सिमम age देखें तो तैंतीस साल है यहाँ पे, और age में छूट भी मिलने वाला तो वो किसके लिए, वो आगे समझना है, तो किसके लिए छूट है किसके लिए नहीं, तो कमेंट बॉक्स में डालिएगा, तो एक शॉर्ट्स बना के मैं अपलोड कर दूंगा कि किसको इसमें छूट मिलेगा। अगर आपको जानना है कि किस किस कैटेगरी वाले में छूट है तो उसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में डालना है कि आप किस कैटेगरी से हैं, आपको छूट मिलेगा या नहीं, तो मैं आपको बता दूंगा। ओके, और नेक्स्ट यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है, वो आप देखें। बड़ी जानकारी है कि तीन हज़ार चार सौ पैंतालीस पद हैं यहाँ पे, लेकिन रिक्त पदों में किसके लिए कौन सा पोस्ट है और एलिजिबिलिटी क्या है, कि मतलब कि कितना पढ़ा लिखा होना चाहिए कितना नहीं होना चाहिए, वो भी यहाँ पे क्लियर मैं अभी कर रहा हूँ। यहाँ पे यहाँ पे क्लर्क के लिए यहाँ पे जो है दो हज़ार बाईस यानी कि two thousand twenty two post यहाँ पे क्लर्क के लिए, और यहाँ पे ट्रेन क्लर्क के लिए बहत्तर पोस्ट है। साथ ही यहाँ पे अकाउंट्स क्लर्क के लिए यहाँ पे तीन सौ इकसठ पोस्ट है और जूनियर क्लर्क के लिए यहाँ पे नौ सौ नब्बे पोस्ट है। तो यहाँ पे क्या है कि ये चीज़ आपको समझना है कि ये जो टिकल, टिकट क्लर्क क्लर्क है यहाँ पे, ये दो हज़ार बाईस जो पोस्ट है, इसमें क्या है कि ये आपको टेन प्लस टू इंटरमीडिएट होना चाहिए किसी भी बोर्ड से, मार्क्स का कोई ज़रूरत नहीं है। और जनरल ओबीसी डब्ल्यू एस वालों के लिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स यहाँ पे चाहिए कम से कम। कि अगर आप जनरल ई डब्ल्यू एस या ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो आपको जो है ट्वेल्थ लेवल में कम से कम पचास परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तभी इस form को आप अप्लाई कर सकते हैं। और एस सी, एस टी और पी एच कैटेगरी वाले केवल अगर ट्वेल्थ में पास है, चाहे वो तैंतीस परसेंट से पास हो या चौंतीस परसेंट से पास हो, अगर वो ट्वेल्थ में पास है तो उस form को भर सकते हैं। और यहाँ पे ये सिर्फ दो हज़ार बाईस पोस्ट के लिए ये है, और यहाँ पे बहत्तर, तीन सौ इकसठ और नौ सौ नब्बे पोस्ट के लिए यहाँ पे ये तीनों के लिए यहाँ पे क्या है, ये तीनों के लिए ये वाला नीचे में जो दिया है इसके रखा हुआ है कैटेगरी यहाँ पे इसके इसके अनुसार यहाँ पे होगा। तो train clerk, accounts clerk cum typist और जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए यहाँ पे ten plus two intermediate exam from any board of board in India, यानी कि आप कहीं से भी अगर टेन प्लस टू किए हुए हैं तो आप इस form को भर सकते हैं। लेकिन इसमें भी एक शर्त रखा गया है कि जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले का अगर ट्वेल्थ में पचास परसेंट मार्क्स है तो ही वो इस form को भर सकते हैं। वहीं अगर S C, S T, P H category वाले केवल पास है तो इस form को भर सकते हैं। और जो कंप्यूटर टाइपिंग इंग्लिश तीस वर्ड पर मिनट होगा और हिंदी पच्चीस वर्ड पर मिनट आपका यहाँ पे कम से कम रहना चाहिए, यानी कि ये तीनों पोस्ट के लिए, ट्रेन क्लर्क के लिए, अकाउंट्स क्लर्क के लिए और यहाँ पे जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे form का डिटेल मैंने आपको बताया।
और जहाँ भी आपको समझ में नहीं आया हो, कोई क्वेरी हो, कहीं भी किसी भी तरह का आपको डाउट हो रहा हो कि railway द्वारा जो है कि कैसे किस form को मतलब क्या दिक्कत आ रही है आपको, क्या दिक्कत नहीं आ रही है, अगर आपको कोई डाउट आ रहा है मन में तो आप बेझिझक कमेंट कर सकते हैं, उसकी पूरी की पूरी समस्या का समाधान मैं कर दूँगा। चलिए दोस्तों, जय हिंद, मिलते हैं एक नए इंफॉर्मेटिव या एक क्वेश्चन पैटर्न के video में। Take care.